नई वीडियोज देखने के लिए शिमारू चानल को सब्सक्राइब करें नीचे मकान मलकिन रहती हैं और उपर आपको रहना है आईए मैं आपको घर दिखाता हूँ आईए मेडम एक बार आप घर देख लेंगे न तो आपका दिल खूस हो जाएगा आईए आईए मेडम ये देखे विंडो ये देखे मेडम टीबी सोफा डाइनिंग टेबल ये देखे मॉडलर किचेन बाकि सारी फैसलीटी है यहां पर आपको सिर्फ कपड़े लेके आना है आईए मैं आपको बेडरूम दिखाता हूँ ये देखे बेडरूम ड्रेसिंग टेबल अलमीरा आपको कुछ भी करने के ज़रूरत नहीं है आईए सारी फैसलीटी है यहां पर आपको कुछ नहीं लाना है सिर्फ कपड़े लाने है अब आप बताए कैसा लगा आपको ये घर शर्मा जी घर तो बहुत अच्छा है लेकिन उतने ही बजट में है जितना मैंने आपसे बताया था मैडम जी आपके बजट में पूरे मुंबई में अच्छी जगा ऐसा घर नहीं मिलेगा इसका रेंट भी सजार है क्या बीस हजार शर्मा जी आप क्या बोल रहे हैं देखे मैंने आपको अपना बजट बताया है प्लीज आपके टाइम बेस्ट मत कीजिए मैडम अब आपको अच्छी लोकालिटी भी चाहिए सेफ्टी भी चाहिए और रेंट भी कम देना है ऐसे कैसे चलेगा आप एक काम कीजिए अगर आपको ये घर पसंद है तो हां कीजिए कुछ चुगाड हो जाएगा चुगाड मतलब? मतलब ये कि आपके जैसी ही एक और पाटी है मेरे पास जिसको कम बजट में घर चाहिए अगर आप ओके हैं तो आप दोनों मिलकर ये घर ले लीजिए वैसे भी इस घर की मालकिन को फैंबली किरादार चाहिए बैचलर्स नॉट एलाओ ठीक है वो करती क्या है? करती नहीं करता है लड़का है वो विचारा मुंबई में आया है नौकरी डूडने शर्मा जी आपने ये सोच भी कैसे लिया कि मैं अपार्टमेंट एक लड़के के साथ शेयर करूंगी वो भी कपल बनके अगर आपको मेरे बजट में घर नहीं मिल रहा ना दिखाने को तो आप मुझे साफ सब बता दीजी मैं कोई दूसरा ब्रोकर ढूलोंगी थैंक यू वेरी मुच मैडम जी इससे अच्छा ओफर आपको नहीं मिलेगा हलो पंकर ची आपको मेरे बजट में घर मेला क्या नहीं मैडम मेरे पास नहीं है काफी जगा देख लिया कोई घरी नहीं मिल रहा हलो शर्मा जी मैं रिया बोल रहा हूं जी मैडम आपने कुछ सोचा क्या वो उस लड़के से मीटिंग फिस कीजी ना मेरी ठीक है मैडम ठीक है बस आ रही है अजय कोई रहा है अजय कोई रहा है मिस्रीया यह है मिस्टर शान मिस्टर शान यह है मिस्रीया हालो हाई शर्मा जी आपने इने समझा दिया है ना कि हम सर्फ घर पाने के लिए कपल बनने का नाटक कर रहें अहां बताया और शर्मा जी आपने भी इने बता दिया है ना कि मुझे कोई टेंशन नहीं चाहिए हम लोग सिर्फ मजबूरी में यह कर रहे हैं जिस समय सब कुछ ठीक हुआ यह अपने रास्ते और मैं अपने रास्ते वैसे भी मुंबई ने मेरी हालत खराब कर रखी अगर दो महिने में कुछ नौकरी का बंदोबस नहीं हुआ तो मुझे वापस गहां भी निकलना पड़े हैं जी सब बात हो गई तो यह तै रहा कि आप दोनों उस घर में मिश्टर एंड मिशेज बनकर सिफ्ट करेंगे वैसे भी कोई समान तो लाना है नहीं वेल फरनिष्ट घर है और एग्रिमेंट के जिम्हदारी मेरी है पी कितना हुआ? दोसा रुप्या हुआ है यह उछे और भी यह वेलकम, अमारे घर में आपका स्वागत है, वैसे यह मैं और मेरी बहन शुरूती रहते हैं, नीचे ही, अगर आपको सेटल होने में कोई भी प्रॉब्लम होती है, तो फिल फ्री टू से, वैसे आपसे पहले यह जितने भी क्रायधार रहें, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं हो होब आपको भी नहीं होगी मप अच्छे से रहें आखे सरे रहें करें अच्छा मुझे से लेट हो रहा है है कि रहते हैं यायग गो कि तो कि अछितन कहां कि आज ज़लैए है कि त कि अरे उठो ड़ो बैट पर तुम नहीं मैं सौंगी तुम जा के बाहर हॉल में सौन हो जो धू क्यों अधा कि रहा तुम आपी दे रहा हूना तो में हॉल में क्यों तुम जाओ हॉल में और शान्ती से सो जाना है मेरा कल इंटर्व्यू है और उसके लिए मुझे अच्छे सी नानी ज़रूरी है गुट नाइट अरे बुट शान्त पॉन में जाते जाते लायड बन गरते हैं इस इस आट शोल कि अ कि अच्छी आप लोगों से मिल लू अच्छा हो आप मुझे यही मिल गए मैं शुटी राज की सिस्टर आपके मकान माल किन ओ है मैं शान नाइस तो मीटिए आप कहीं जा रहे हैं हाँ वह अच्छी आज मेरा इंटर्व्यू था का रोड पर तो बस का रोड अरे मैं भी वही जा रहे हूं एक्षली मेरा ओफिस भी वहीं है इसलिए तो चलिए साथ में चलते हैं मैं आपको ड्रॉप भी कर दूंगी अब नहीं आप इतनी तकलीप क्यों ले रहे हैं मैं बस ले लूँगा इसमें तकलीप क्या है एक ही रास्ता है साथ में कट को अणिज आएगा बते कर्ते हैं आईये मैं आपको रप कर देते हैं और इसी बाहनин则 में एक डुस्रे को जान भी पाएंगे एएझे आईए, बैचिए, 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 बैचिए अरे आप, कुछ चाहिये था आपको? नहीं, कुछ चाहिये नहीं, बलकि देने आई थी वो, मैंने खीर बनाई है, सोच आप लोगों को दे दू वाँ, खीर मेरी फेवरेट है, अंदर आही न, बार क्यों बढ़ी आपकी सिस्टर शूती वो गर पर नहीं है, क्या? आप थोड़ी सी लेट होगी आने में, वो अभी ओफिस निकल गई वो, बस आप टेंशन मत लीजे, मैं उसके लिए भी खीर रख दूँगा तो आपकी सिस्टर जॉब करती है, और आप? मैं भी फाइनली आदना, अच्छा अच्छा, खीर कैसी बनी है? तोड़ी सी मीठी होगी है अब वो, अच्छा अच्छा, अपने बताये नहीं, अपने बारे में, अपने हस्बेंड के बारे में हाँ, मैं और मेरी हस्बेन कुछ ताहम पेले ही मुंबई आए हैं शान जॉब के तलाश में हैं, बस एक अच्छी जॉब मिल जाए बिल्कुल, वसे मुंबई सबको काम देता है यही सोच कर तो यहाँ आए हैं वैसे सोचा तो बहुत कुछ था पर शादी के बाद ऐसा कुछ था क्यर कोई बात नहीं, वैसे हम जब से यहाँ आया ना मुंबई, हामें तो मुंबई बड़ी रास आरी है अच्छा लग रहा है जैसे अब लाइफ में बहुत कुछ अच्छा होने बाला है अच्छा, मुझे जिम निकलना है आम सो सॉरी, मैं भी चलती हूँ, शान की याने का टाइम हो रहा है ओके नहीं बाला है खीर खाली ना? हाँ जरूर अरे शान अरे शान जरूर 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 कैसा रहा आपका इंट्रव्यू? हाँ, हुआ पर शायर जिसने इंट्रव्यू लिया उसको मैं पसंद ही आगा सॉरी बट दोंट वरी, जोब एकना एक दिन मिली जाएगी हाँ जरूर मैं इसी उमीद मैं भटक रहा हूँ यहाँ वहाँ, दो महिने से जरूर मैं आपको कहा यह सब बताने लग गया आप आप जाईए, आप जाईए, आप जाईए, आप जाईए चैनिजी आप क्यों हो इतनी तकलीप ले रही है मैं ठीक हो राज राज, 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 लगता है राज घर पर नहीं है, जिम गया हूँ, आप बैठी, मैं अभी याई, थैंक यू, बैठी, थैंक यू, कॉफी, थैंक यू, अच्छी बनी है, कॉफी, थैंक यू, शान उस्ताय मा बहुत मायूस थे, और मुझे कुछ बता रहे थे, कि आप दो महीने से जॉब की तालाश में हैं, तो आपका घर कैसे चलता है, सेविंग से, अप तो वो भी खतम हो गई है, तो, इफ यू न माइन, मैं पूछ सकती अपकी वाइफ का रियक्षन कैसा रहता है अगर में, वो सपोर्टिव है या, सपोर्टिव, क्या सपोर्टिव, वो भी घर पे तान ही देती है, कुछ समझ नहीं रहा है, मैं क्या करूँ, हर जगे कुशिश करके देख ली पर ऐसा लगता है, तो इसे परा लगी खराब है, लग खराब नहीं, अच्छा है, इसलिए तो तो तुम यहाँ शेफ्ट हुए है, मतलब मैं, मैं समझा नहीं, अगर तुम चाहो तो मैं तुमारी मदद कर सकती हूँ, मदद, आपके पस कोई जॉब है के, जॉब नहीं है, पर उससे भी कुछ खास है, देखो, मैं तुमें क जलाती हो, पर, इने दो लाइफ में काफी सुना पन है, तो अगर तुमें सुने पन को भड़ दो, तो जब तक तुम्हारी जॉब नहीं लग जाती, मैं तुम्हारा सारा किराया माफ कर दूगी, क्या बकवास कर रही हैं, पर मैं शादिश हुदा हूँ यह, ऐसा सोच भी क मेरी जिंदगी में बस मेरा भाई राजी है, जिसका ख्याल रखने के चक्कर मैंने कभी अपने बारे में सोचा ही नहीं, इसलिए शायद लाइफ में आज तक अकेली हूँ, और तुम शादिश हुदा हो जो कि मुझे पता है, इसलिए तुम्हारे सामने यह ओफर रख रही दिखो, मैं तुम्हारे लाइफ में कभी प्रॉब्लम नहीं बनूँगी, पक्का, सोचो तो, कितना अच्छा ओफर है सोच क्या रहा है, ओफर अच्छा है, और वैसे भी कौन सा शादिश उदा हूँ मैं, लड़की सामने से आ रही है, और साथ में पैसे भी ला रही है मुझत? अब सादा सोचो मत, वसमचे भालो करो अब सादा रही है झाल झाल अरे वाँ, क्या बात है, बड़ा चाहे करे हूँ, जोब मेलगे किया? हाँ, ऐसा ही कुछ समझ लो चलो अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है अगले हपते रेंट पे करना है, एक काम करो तुम मुझे अपना अधा रेंट मेरे अकांट में डाल दो, मैं साथ पे कर दोंगे, हाँ? अर्या, एक काम करते है, तुम्हारे जो रेंट का अधा हिस्सा है, वो तुम मेरे अकांट में रांसपर दो, अर्य वो, क्याना मेरे पैसे शाद लास मोमेंट पर राएंगे, तो वो, एक साथ देंगे तो अच्छा लगेगा, हाँ? ठीक, या राज, नाष्टा गरो पेले, पोन बाद में चलाना, अभी करता हूँ, हाँ, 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 पार्सल देने आए थी मैं आपका, अच्छली कुरेर वाला गलती से मेरे घर पर देकर चला गया, तुम खड़ी क्यों बैठो नाष्टा गरो, नहीं, आप लो खाई ये, मैं किसी प्लंबर का नंबर होगा क्या, तो अच्छली मेरा शार्ज हो खराब हो गया है, और शांटीगर पर है नहीं किसी को जानती भी नहीं हो मैं, सुच आप लोगो से पूछ ले, आप टेंशिन मत लीजे, उसमें क्या ना कभी कभी प्रॉब्लम हो जाता है, मैं चल के ठीक हारी यह, रात सही कह रहा है तुम एक बर जाके देख लो, मुझे ओफिस जाना है लेट हो रहा है, ठीक नहीं होगा तो मुझे बता देना, मैं प्लंबर भीज देंगी, एके? थेक नहीं होगा तुम लेट हो क्या, सॉरी, तुम कर देना हा, चीक है, ऐके बाए, बाए हाँ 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 तुम्हारे पती शान के आने का समय हो गया है, ना? हम, हो तो गया है लेकिन क्या कर दो? तुम्हे छोड़ने का दिल ही नहीं कर रहा है पड़ जाना तो पड़ेगा, ना? वो क्या है ना? बले ये घर मेरा है पर तुम उसकी बीवी हो उसकी मेरी नहीं अच्छा ठीक, चलता हूँ मेलते हैं फिर चलती है अरे यार अच्छा कासा लड़का मिला हूँ लेकिन इस जोटी शादी के वज़े से अटक कही हूँ क्या बुरी फसी है यार तुरिया क्या बात है आज कुछ खास है क्या मतलब मतलब यह कि अच्छ अलगी मूड में लग रही है बॉइप्रेंट से मिल काई हो तुमसे मतलब तुम चुपचाप से अपना काम करो वैसे भी जूटी शादी के कॉंट्रेक्ट के वज़े से मेरा मूर खराब रहता है अब अगर तुम जादा बोलोगे ना तो मेरा सारा गुस्सा तुम पर उतर जाएगा तो तुम्हें क्या लगता है मुझे बड़ी खुशी मिल रही जूटी शादी से एक जूट के कारण रोस्त नए जूट बोलने पड़ते हैं चार तो किसने बोला है तुम्हें जूट बोलने के लिए सच बता दो ना वैसे भी मुझे लगता है कि रास अब संझेगा उसे कोई प्रॉब्लम ने होगी तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या अगर किसी को कुछ भी बोला न तो फ्रॉड के चक्कर में जेल भेज देंगे हम दोनों को किसी को कुछ बोलना मत एक साल का कॉंट्रैक्ट है तब तक समाल लो उसके बाद तुम तुम्हारे रास्ते और मैं अपने रास्ते समझी हलो किसी को कुछ बताना नहीं है कल बारा बजे घर पर मिलें कंदाओ कांदाओ क्योंडelp ARE व्य कंदासा तुम्हारी बाव रहन कमैंक है ऐसा रखता है सिग्भा फिर से जीता है मुझे भी तुम्हारे साथ बहुत अच्छा लगता है अब जो रेंट नहां लेका तुमने मेरी मदद करिया है यह मों अभी नहीं देगा है तो इंतजार के स्पाइक उसकी कीमत हो यह मों पतेदे। कर दो जो पतेड़ नहीं देगा है कियों पतेदे? ज्यादा थके तो नहीं ना? मतलब, मैं क्यों थकूँगा? क्या पूछ रही हो, ठीक हो तुम? नहीं, बिल्कुल ठीक नहीं, बल्कि अब सब कुछ समझ में आने लगा है देखा मैने तुम्हें उस मकान मलक इंशूर्टी के साथ, क्या गुल खिला रहे थे तुम? क्योंकि तुम्हारा ख्रच्चा आराम से निकलता रहे वाउ, ग्रेट! थोका दे रहे हो ना तुम मुझे? रुको, कहा जा रहे हो, हा? क्या भूला था तुमने मुझे? कि किसी को सच मत बताना, और ना जेल हो जाएगी? अर तुम मेरे साथ क्या कर रहे है? यह पैसे वापस करो, तुरांग वापस करो मेरे साथ क्या है ठीक है अर थीरे पोलो तुम्हारे रिस्से के रेंट के पैसे चाहिए ना? बिल जाएगे उसे तीन कुना जादा पैसे भी मिल सकते हैं अगर तुम चाहूँ तो तीन कुना जादा पैसे? अज़िये नहीं वह कैसे? सूचो मेरे और शुर्ती का अफैर कैसे हुआ होगा? जब वो जानती है कि मैं शादी शुदा हूँ पिर भी उसने मुझे ऐसा ओफर क्यों दिया? क्यों? क्योंकि शुर्ती को उसकी इससद बहुत प्यारी है तो वो चाहती यह है कि घर के घर में सब कुछ हो जाए और किसी को भनक भी ना हो इसलिए उसने मुझे चुना और मुझे यह ओफर दिया मेरे पास एक प्लैन है और उस प्लैन से तुम्हें तुम्हारे रेंट का पैसा तो मिली जाएगा मगर लाखो रुपे भी कमा सकती हो लेकिन अगर तुम चाहो तो सोच लो जी बोलिये अब भी से खर आगई तुम्हारा कॉल भी आ गया सुभा से बहुत याद आ रही थी तुम्हारी तो सुचा कि यह क्यों न हम मिले आज हम आइडिया तो अच्छा है पर आज नहीं हो पाएगा वो राज घर पर ही है इसलिए हर तो कोई बात नहीं मेरे आजो देखो वैसे भी रिया ना घर पे नहीं है और ये मौका मैं छोनना नहीं चाहता अच्छा ठीक है मुझे दस मेंट दो मैं अभी आती हू ज़ार कर रहा हूं अच्छा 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 थे अच्छा शान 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 का ओ यह तुम्हारे लिए अच्छा किसा लगा अच्छा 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 मुझे यहां इती जल्दी यू अचाना किसले बुलाया गया है यह लेकिन अभी जादा खुश्मत हो क्यूंकि सप्राइज अभी पाकी है माडम अच्छा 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 अच्छा, तो ये चल रहा है मेरे पीड पीछे हाँ, और तुझे, शरम नहीं आई तुझे मेरे पती के साथ रंग्रलिया मराते हुए, ये जानते हुए कि ये मेरा पती है, तुम दोनों की ये हर्कत ना, पूरे मोहलने वाले को बताऊंगी, मैं बताऊंगी कि तो कितनी घट रिया लड़की है, रिया, रिया जैसे तुम सोच रही हुए, वैसा कुछ भी नहीं है, हट, पागल संझ है क्या मुझे, सब कुछ मैने अपनी नजरों से देखा है, रता ना टक मत कर मेरे सामने संजी, तेरा भाई, बहुत गुन आता है न तेरे, उसे भी बताऊंगी कि कि की अच्छी है इसकी बहन बताशीं मै तो लों को जाएं जब रिया जाएं तुम्हत नीं आज किज मत बताना रिया व्म किसी को अभी गलती नी होगी ने रेंकेश को तके लिए पाट इने का parl II झो एक बढ ना सुन प्ली एक बार माफ कर दो लीखोर दो तुम जो बोलोगी ना, तुम जो बोलोगी, जैसा बोलोगी हम भो करेंगे, है ना? माम बस एक बार में को मात कर दो, प्रीज ठीक है, लेकिन एक शर्थ पर मेरा मुझ बंद रखने की कीमत अदा करनी होगी मुझे पांच लाख रुपे चाहिए मेरा मुझ बंद रखने की कीमत दे रही हो या फिर नहीं? रिया, यह तुम क्या कह रहे हूँ? मैं इतने पैसे कहां से लोगी हूँ? बगवास बंद कर सिफ हां या ना बोल वरना तुम दोनों अपनी बदनामी के लिए तयार हो जाओ रिया, मैं मैं लाओंगी पांच लाग रुपे मुझे दो तिन दुन की मौलब तो दो प्लीज अरे हां क्यों नहीं तुम्हारी लिए मैं इतना तो करी सकती हूँ जाओ, तीय दो दे, पैसो का बंदो बस करो फड़िद के लाओंगी प्लान करना पहला एका सक्साष्ष्ष्ट लोगया अब सुनु आके, क्या करना है जैसे ही यह पैसे लाखे देती है हम लोग यह से निकल जाएंगे इंटेंशन मतलो इसका प्रभु मिकरने के पूरे तरीके आपे लिए अजए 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 लिए अजए अजए कवाल है हरे क्या नहीं हो पाएंग अगरा मुझे कुछ नहीं पता मुझे मेरे इंवेस्टमेंट के पांच लाक रुपे कल ही चाहिए तुम मेरे अकाउंड में ट्रांसफर करा दो बस दीदी क्या होगा अब इना परेशान क्यों है कुछ नहीं हो बस ऐसे एक काम करो तुम खाना काओ मैं बस बाहर होकर आती हो अब जिगे तुम खाने खाले ना बाई अच्छा बात उमने टाइम पर कैसो का बंदबस कर लिया वो क्या है ना मुझे लेट लतीफ लोग बिलकुल पसंदिली और हाँ तुबारा इक दुसरे को देखने की सोचना भी मत वरना इस बार मैं शांती से काम नहीं लोगी क्या हो कुछ भूँ है पैसो की सच बता रहा हूं इतने सारे पैसे मैंने एक साथ पहली बार देके मज़ा गया अच्छा यह सारा प्लैन इस निठले शान का था हाँ वह मानना पड़ेगा क्या बेवकूफ बनाये तुम दोनों ने मुझे शुटी तुम चली गई थी पर वो क्या है ना आपना पॉर्स यहां भूल वे तो सुचा लेने आ जाओ वरना क्या पता तुम दोनों कर कोई इसको लेका ब्लैकमेलिंग स्टार्ट कर दो पर यहां आई तो तुम दोनों का तो राज ही खुल गया तो सुथी मैंने कुछ नहीं किया यह तुम पर तो कितना बरोसा किया था मैंने पर तुम लिए विच पर तुम से और कुछ उमीद भी नहीं की जा सकती पर एक चीज की जा सकती है तुम दोनों का राज सब के सामने लाए जा सकते है मैं भी पोडिस को बला के तुम दोनों को जेल बेजवा दूंगी जो जो लो एप पूसी नो भागे लिया कि अढopen है कि अढु़ खुम कर दो कि22 ऑेपी Hmm है ंच्छ फिर से अच्छ तर्व आप अप कैसे वाइसर अधाने सेर हम भी हःराने कि सब अच्छानक कैसे हो गया, अच्छा कासा हमारे साथ बैठी थी, बाते कर रहे थी, हमारे साथ चाय भी पीप, बस फिर बोली कि राज के आने का टाइम हो गया है, और उसके बाद बस हमने एक चीक सुनी, फिर पता नहीं कब क्या, देखे हम बॉड़ी को कुष्ट मार्टम के ल और हाँ, आप में से कोई भी कही आँ से बहार नहीं जाएगा, जब तक ये केस आन है, नहीं से जाएगा संभालो आपने आपको बेटा, हो नहीं को कौन टाल सकता है, किसे पता था कि इस गर भी इतना बड़ा एक्सिडेंट हो जाएगा ची काका, काका आप फोन पर कुछ जरूरी कागजावत के बारे में बात कर ले ते हाँ बेटा, ये वसियत के पेपर देने थे, अब इस वसियत के इसाब से ये प्रोपर्टी आपकी है, ये लीजेज, इसे समाली, क्या करूँगा काकाम मैंस, कैसे समालूँगा मैं इस सबके लिए, समालना होगा आपको, इस प्रोपर्टी को भी और अपने आपको भी लिए, वेटा, मैं चलता हूँ, अपने आपको सम वाली में देखो राच, संभालो खुद को मैं जानते हूँ कि तुम अकेले पड़ गया हूँ शूती दी चली गए लेकिन प्लीज तुम खुद को अकेले माँ समझाँ मैं हूँ तुमारे पास शादी के डर से मैंने तुम से छुप कर प्यार किया है लेकिन अब में जान चुके कि जिंदगी में कभी कभी कुछ बड़े कदम उठाने पड़ते हैं क्यूंकि तुमको मेरी जरूरत है मेरी साथ की जरूरत है और ऐसे मुश्किल वक्त पे मैं तुम्हारा साथ नहीं जोड़ सकती इसलिए मैंने एक पैसला किया है कि मैं शान को सब कुछ ससच बता दूंगी और फिर हमेशा के लिए तुम्हारी पास आ जाओंगी तुम्हारी शक्ती बनके और तुम्हे कभी भी अकेला नहीं छोड़ों I promise Ria आगे तुम्हारा मैं बस राज को खाना देकर आती हूं उसके बाद हम लो खाना ठीक है एक मिनट तो मुझे डबल कॉस करी मतलब एए स्वादा भूली मत बन समझी अब सुनलिया मैने क्या बूली थी तुम्हारा शादी करना उससे जरस्ती वसाना उसके साथ मुझे शूड़के उससे शादी करेगी ठाकि सब प्रॉपेटी तेरी हो जाए वाह चुडू मुझे थोडू पुझे चुडू सुन मुझे पता है हमारी शादी नहीं लीक जीज़गे अब चाहे वो दोका हो या फिर शुरूती की मौत दोनों में हम बराबर के हिस्सदार हैं तो एक बात ना तू कान खोल कर सुन ले कि अब आगे जो कुछ भी होका उसमें हम दोनों बराबर के हिस्सदार ही होंगे इस तरीके से इगनोर नहीं कर सकती तो मुझे हलो हलो मिस्सर राज हाँ मैं शुरूती का सीय मिस्सर राम बोल रहा हूँ जे रामदी बोलिया क्या आप किसी शान अगरवाल को जानते हैं क्या है नहीं कि शुरूती पिछले दो महीने से उसके अकाउंट में काफी पैसा ट्रांसफर कर चुकी क्या आप जानते ही इस बारे में शान दीदी क्यों से पैसे बेजेगी यही तो मैं जानना चाहता हूँ क्योंकि दो दिन पहले ही उसने अपने इंवेस्मेंट के पांच लाग रुपे भी निकाल ली है क्या आपको अंदाजा है इस बारे में अलो मिस्सर राज अलो तुम्हारे हिमात के समी मेरे साथ ऐसा सुलुक करने की हां देखो बीबी नहीं हूँ मैं तुम्हारी समझे पर तुम्होते कौनों मेरे ले डिसाइड करने वाले हां मेरा जो मन करेगा में वो करूँगी और क्या बकवास कर रहे थे तो कि जो किया है हमने साथ में किया है एक बात ध्यान से सुलू बेको शूती को ना ब्लैकमेल करके पैसे निकालने का आइडिया तुम्हारा था मैंने बस तुम्हारा साथ दिया था रही बास शूती के मडर की तो वो हम दोनों ने मिल कर किया थ लेकिन वो नौबत तुम्हारी बज़े से आई थी, समझे तू? और अब तो मैं राज के साथ सेडल होकर रहूंगी, मैं देखते हूं, मुझे कौन रोगता है अच्छा, ऐसी बात है, तो ठीक है तो मैं पुलिस के पास जाकर शूती की मौत का सारा सच बता दूगा रही बात वो पांच लाग रुपए की? एक मेट और यह ना, इस साथ लेकर जाओंगा, सबूत के तौर पर खुद जेल चला जाओंगा, लेकिन तुम्हें भी चेल प्रचवा कर रहूंगा फिर देखता हूं, कैसे बनती हो ये करोडो की प्रॉपर्टी की अकेली माल के शान, मेरी बास सुनो शान राज, तुम्हें अब समझ आया के मेरी बहन पारेशान क्यों रहती थी क्योंकि तुम लोग उसे ब्लैक मेल करते थे नहीं, राज, राज मेरी बास सुनो, मैंने कुछ नहीं की है, सब कुछ इसने की है इसे ने शुरुदी को पहसाया था और इसने मुझे अपनी बातों में पहसाकर उसे मजबूरी में ये सब करवा दिया राज मैं सच बोल रहे है ये इसने अपनी मज़ी से मेरा साथ दिया था और अब जब सब कुछ तुम्हारे नाम हो गया है तो तुम्हारी हमदर्थ बनके तुमसे शादी करके तुम्हारे पैसो की मालकीन बनना चाहती है ये जब बन कर अपनी एनो टंकी तुम लोग का खेल खत्म अब मैं अपनी बहन को तो नहीं बचा पाया लेकिन अब मैंने इसमें सब कुछ रिकॉर्ड कर लिया है अब देखो मैं क्या करता हूं तुम्हों का अरे खड़े खड़े देख्या रहा हमें जेल में जवा देगा पकड़ो उसे पकड़ो अच्छा हुआ इंस्पेक्टर साब आप आगे मुझे मेरे सिये ने फोन करके बताया था कि मेरी बहन इनको पैसे टांसफर करती है मुझे तब ही शक हो गया था कि उसकी मौत कोई अक्सिडेंट नहीं बलकि इसके पीछे कोई राज है तब ही मैंने इंस्पेक्टर साब को फोन करके बुलाया और यहां सब कुछ तुम से पूछने आया था और मेरी किसमत देखो सब कुछ मेरे सामने साफ हो गया इंस्पेक्टर साब इन दौनों नहीं मिलकर मेरी बहन को मारा है सबूत इस फोन में कॉंस्टेबल गरिप्तार करो इने झारो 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 4 झाल झाल